Hello friends, welcome back to the channel. दोस्तों, इस वीडियो में Vodafone idea के लिए एक लेटेस्ट अपडेट निकल के आई है, डिस्कस करेंगे। बट स्टार्टिंग करें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट कि अगर आप चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं Finance Market को सब्सक्राइब करके bell icon को हिट कर लीजिए ताकि आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और दूसरी चीज़ कि अगर आप Demat Account या trading account ओपन कराना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोस्तों आपके लिए लिंक दिया गया है, आप चाहें तो देख सकते हैं। दोस्तों, आज Vodafone idea ओपन हुआ था 10.10 के ऊपर और 10.15 का अभी तक हाई है और 9.90 का लो। Two crore ninety three lakh thirty six thousand nine hundred forty seven total volume. अभी टेन रुपीज़ के आसपास ट्रेड हो रहा है, दस बज के सैंतीस मिनट यानी दस बज के चालीस मिनट मान लीजिए इसे। और अगर आप देखें तो खबर क्या है, आइए उसी को डिस्कस करते हैं सीधे। दोस्तों, खबर कोई बहुत नई खबर नहीं है, ये खबर आपको पता भी है पहले से। मैंने कई दफ़े आपको बताने की कोशिश करी है कि वोडाफोन और आइडिया का जो दोनों का, Vodafone idea का जो मैनेजमेंट है, वोडाफोन ग्रुप और आइडिया ग्रुप, ये दोनों इस कंपनी के अंदर Infusion करना चाहते हैं। लेकिन Infusion कब करेंगे, कितना करेंगे, इस चीज़ को लेकर के अभी हंड्रेड परसेंट बता पाना बहुत ही मुश्किल है। क्योंकि देखिए अभी जो आर्टिकल पता चली है उससे क्या पता चला, देखिए आप, Birla may infuse at least 150 million dollar. At least का मतलब क्या है यहाँ पे, कम से कम 150 मिलियन डॉलर ये इन्फ्यूज़ कर सकते हैं। कम से कम का मतलब होता है कि 150 करेंगे ही करेंगे या उससे ज़्यादा कर सकते हैं, ये इसका मतलब है। अब Vodafone idea के अंदर इस मन, इसी महीने के अंदर जो महीना हमारा नवंबर चल रहा है इसी के अंदर, तो दोस्तों यहाँ पे ये 150 मिलियन डॉलर इन्फ्यूज़ करने के पीछे का लॉजिक क्या है? ये तो ऊँट के मुंह में जीरे के बराबर है कि नहीं है, बताइए ना। ऊँट के मुंह में जीरा मतलब एक बहुत बड़ी सी शरीर है और उसके अंदर आप एक दाना डाल रहे हो ये सोच करके कि उसका पेट भर जाएगा, तो इससे थोड़े कुछ होने वाला है। मुझे तो लगता है कि इतना सफिशिएंट बिल्कुल भी नहीं है, ना के बराबर ये पैसे हैं, कुछ भी नहीं है इस कंपनी के आगे, इसके डेट के आगे। और शायद इसी की वजह से इसके जो स्टॉक प्राइस है उसमें आप ज़्यादा जोश आप नहीं देख पा रहे हैं इन्वेस्टर्स का या बायर्स का, क्योंकि उनको पता है इतने से कुछ नहीं होना। हालांकि आगे ये भी खबर है दोस्तों कि वोडा आदित्य बिरला ग्रुप ये 150 मिलियन डॉलर इन्फ्यूज़ करेंगे सबसे पहले, और कम से कम उससे ज़्यादा भी हो सकता है, और ये पर्सनल कैपेसिटी से करेंगे, यानी किसी कंपनी, इनकी जो बहुत सारी कंपनीज हैं, किसी कंपनी के रूट के माध्यम से नहीं करेंगे, बल्कि ये इनके पर्सनल कैपेसिटी से करेंगे, अपनी साइड से करेंगे। और इनके Infusion करने के बाद ऐसा यहाँ पे मिंट की तरफ से रिपोर्ट किया गया है कि इनके Infusion करने के बाद वोडाफोन पीएलसी जो कि इसका सेकंड पार्टनर है, मतलब सेकंड जो प्रमोटर है, वो भी इसके अंदर इन्फ्यूजन कर सकता है और वो इसी महीने करेगा या इस महीने के बाद करेगा, इसके ऊपर क्लैरिटी नहीं है मिंट की तरफ से। इस आर्टिकल में ये बताया गया है कि वोडाफोन पीएलसी आदित्य बिरला ग्रुप के इस इन्फ्यूजन के बाद वन बिलियन डॉलर तक का इन्वेस्टमेंट कर सकता है। यहाँ पे अब देखिए, मैं आपको स्टेटमेंट पढ़ के सुना देता हूँ। This capital infusion by Birla is crucial. Post Birla's infusion in personal capacity, Vodafone Group PLC too is planning to infuse, uh, infuse a similar amount into Vodafone Idea, either as a single investor or as part of consortium of investors who may get invest who may together invest close to one billion dollar. यानी वोडाफोन पीएलसी इस कंपनी के अंदर इस महीने या इस महीने के बाद, दिस इज़ नॉट क्लियर, लेकिन इतना श्योर यहाँ बताया जा रहा है कि वन बिलियन डॉलर के आसपास का अमाउंट, वन मिलियन नहीं है दोस्तों, वन बिलियन डॉलर है, लगभग 7500 करोड़ रुपए, जो वोडाफोन पीएलसी या तो कंसोर्टियम ऑफ इन्वेस्टर्स यानी कई लोग मिल करके इतना लगाएंगे, यानी कई लोगों का ग्रुप होगा, कई एक ग्रुप होगा कई लोगों का, वो इसके अंदर इन्फ्यूज़ करेगा इतना, या फिर एज ए सिंगल इन्वेस्टर यानी वोडाफोन ग्रुप, वोडाफोन पीएलसी अपनी पर्सनल कैपेसिटी से या किसी कंपनी की तरफ से वो खुद सिंगल लगाएगा वन बिलियन डॉलर। ये खबर है और ये खबर कहीं ना कहीं इन्वेस्टर्स को उतना जोश या उत्साह नहीं दे पा रही है जो हमें चाहिए, क्योंकि हम सभी लोग सारे इन्वेस्टर्स सुन सुन करके इन बातों को पक चुके हैं, पक चुके हैं। जी हाँ, ये बात थोड़ा सा आपको कड़वा लगेगा, लेकिन सच्चाई यही है कि आप पक चुके हैं। आप इस चीज़ को इसके स्टॉक प्राइस में आके देख लीजिए, यहाँ पे कोई मोमेंटम आपको नहीं दिखाई दे रहा है। ये खबर तो सुनने के बाद इसमें आग लगनी चाहिए ना, लेकिन आग क्यों नहीं लग रही है? इसके पीछे की शायद यही कहानी है जो मैंने आपको बताया। लेकिन हाँ, अगर कैपिटल इन्फ्यूज़ कर देते हैं तो थोड़ा बहुत उसके बाद आपको दिखाई दे सकता है। और कैपिटल इन्फ्यूज़ करने के पीछे बिरला का लॉजिक ये है कि इससे इन्वेस्टर्स थोड़ा सा कॉन्फिडेंट होंगे और इसके अलावा जो और प्राइवेट पार्टीज़ हैं, जो प्राइवेट इक्विटी फंड्स हैं, उनसे भी थोड़ा सा इस कंपनी के अंदर फंड ले आना थोड़ा आसान हो जाएगा। बाकी और कुछ तो नहीं है इस मिंट, मिंट की आर्टिकल में जो रिपोर्ट करी गई है। I hope you like it दोस्तों। If you like this content please like this video and take care.